जय हिंद दोस्तों, अगर आप RRB Technician का फॉर्म फिल कर रहे हैं तो ये वीडियो आपको देखना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि हम इसमें बताएंगे आपको फॉर्म फिल करते समय कौन सा जोन सिलेक्ट करना है। अगर आपको ये बात नहीं पता है तो आप बहुत ही बड़ी दुविधा में होने वाले हैं। अगर आप जाके कैफ़े वाले से पूछेंगे तो वो क्या करेगा, सीधे आपको डाटा दिखाएगा, कहेगा यहाँ से इतने आ, इतने इस स्टेट से इतनी वैकेंसी है, लेकिन वो गलत है क्योंकि आप अदर भी कैटेगरी में फॉर्म फिल कर सकते हैं। इसके लिए हमने पीसीएम वालों का भी वीडियो डाल दिया है, अभी हम फिटर वालों के लिए बताएंगे, इसके बाद इलेक्ट्रीशियन और सब सारी ट्रेड का हम वीडियो डाल रहे हैं। अगर आप किसी अदर ट्रेड से हैं तो आप प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, या हमारे JIT MTech नाम से टेलीग्राम, आप हमारे अभी चैनल पर जाएंगे तो वहाँ लिंक है, टेलीग्राम पर आप मैसेज भी कर सकते हैं। ठीक, चलिए तो देर न करते हुए हम देखते हैं। यहाँ देखो सारा डिटेल लिखा है, और ये वीडियो, इस तरह की वीडियो आपको यूट्यूब पे कहीं नहीं मिलेगी। इक्का इक्का दुक्का लोग बना रहे हैं लेकिन कहीं नहीं मिलेगी कि ये सारी जानकारी आपको मिले। आपको फॉर्म फिल करना किस जोन से कहाँ से, ये जानकारी जो बहुत ही ज़रूरी है। अगर ये जानकारी आपको नहीं सही से पता है कि आप केवल फिटर में भर सकते हैं, फिटर के हैं, गलत बात। आप फिटर के अलावा इलेक्ट्रीशियन के जो भी कैटेगरीज हैं, ऐसा नहीं है रेलवे का डिपार्टमेंट होता है, उस डिपार्टमेंट का नाम रखा जाता है। कोई नाम फिटर से रख दिया, कोई इलेक्ट्रीशियन से, कोई ईएमयू से, कुछ भी रेफ्रिजरेशन एयर कंडीशनिंग से, तो हर का नाम अलग अलग है, ठीक। लेकिन उसमें कई ट्रेड वाले फॉर्म फिल कर सकते हैं, ये भी सत्यता है, ठीक। और इसको आप जानें, आप इसको नकार नहीं सकते। अगर ये जानकारी नहीं है तो आप गड़बड़ कर रहे हैं। चलिए चलिए हम देखो फिटर के बारे में बात करने वाले हैं अभी, ठीक। तो देखो हम जब आईटीआई टेंथ होता है और फिटर से किए हैं, ठीक। तो उसमें क्या है कि उसमें जो ग्यारह नंबर का पोस्ट में फिटर नाम लिखा है, किस वाले पोस्ट में लिखा है फिटर नाम, ग्यारह नंबर वाले पोस्ट में। लेकिन जो फिटर क्वालिफिकेशन है, इस क्वालिफिकेशन वाले इस क्वालिफिकेशन वाले लड़के बच्चे जो भी हों, वो यो देखो कितने, ये कैटेगरी है, ये क्या है, कैटेगरी है। अभी आप नोटिफिकेशन नहीं पढ़े होंगे तो आप जान लीजिए कि नोटिफिकेशन कैटेगरी है, तीसरी कैटेगरी, चौथी, सातवीं, नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं, बारहवीं, पंद्रहवीं, सोलहवीं, इन सब में फिटर वाले फॉर्म फिल कर सकते हैं। लेकिन बच्चे कंफ्यूज हो रहे हैं कि हम ग्यारह वाले में बस भर सकते हैं क्या, ग्यारह के अलावा इतने में भर सकते हैं, ठीक। तो प्लीज़ वीडियो पे बने रहिए, पूरी जानकारी लीजिए, समझिए कि फॉर्म कैसे फिल करना है। कोई रॉकेट साइंस नहीं, एकदम इजी तरीके से बता रहे हैं। हमारे पास कई फ़ोन आ गया, कोई मैसेज आ गया कि आप हमको बताइए कहाँ से फॉर्म फिल करें। ये बताना बहुत ही कठिन है, इसका एनालिसिस लगता है, इसमें टाइम लगता है, सीटें गिननी पड़ती हैं, कहाँ के हैं, किस कैटेगरी से है और कहाँ से फॉर्म फिल करना है, ठीक। तो हम इसमें फिटर वालों को पूरा डिटेल देंगे, आप प्लीज़ वीडियो बने रहिए, देखिए सारा चीज़ लिखा है, आप जहाँ से फॉर्म फिल करना चाहते हैं स्क्रीनशॉट लेके आप देख सकते हैं। चलिए तो ये देखो हमारा, देखो ये ये फिटर ग्यारह वालों के केवल फिटर वाले, इसमें मतलब कि केवल फिटर कैटेगरी है, किसकी डिपार्टमेंट है? रेलवे की। तो इसमें फिटर क्वालिफिकेशन तो है, लेकिन मिक्स ट्रेड जो अदर ट्रेड है वो किस किस में भर सकता है फिटर वाला? फिटर वाला तीन नंबर कैटेगरी के ब्रिज वाले में भर सकता है, फिटर वाला चार नंबर कैटेगरी कैरेज वैगन में भर सकता है, फिटर वाला डीजल मैकेनिक सात नंबर कैटेगरी है उसमें भर सकता है, फिटर वाला नौ नंबर कैटेगरी इलेक्ट्रिकल, सोचो इलेक्ट्रिकल में फिटर वाला वाला है, ये टीआरएस करके है, इसमें भी फिटर वाला भर सकता है। दस नंबर ईएमयू करके है कैटेगरी, उसमें भी भर सकता है फिटर वाला, ठीक। उसके बाद फिटर का फिटर में तो भर ही सकता है, ग्यारह नंबर है। और उसके अलावा बारह नंबर परमानेंट वे, इसमें भी भर सकता है फिटर वाला। एस एन टी, ये जो पीसीएम वाला था, पीसीएम मतलब ट्वेल्थ वाला था, इसमें तो सभी आईटीआई ट्रेड भर सकते हैं। सभी आईटीआई ट्रेड का मतलब फिटर वाला भी इसमें फॉर्म फिल कर सकता है, ठीक। तो आप ऐसे सीट गिनिए, ऐसा नहीं गिनना है। और ये सारी सीट गिन के हम लिखे हैं, आपको गिनने की ज़रूरत नहीं है, ठीक। और ट्रैक मैन मशीन में, ट्रैक मशीन में भी फिटर, इलेक्ट्रीशियन सब भर सकते हैं, तो फिटर वाला भी इसमें भर सकता है। तो आप पूरी सीट गिनिए ना, आप इसमें कहे जा रहे हैं, इसीलिए आपको ये जानकारी बहुत ज़रूरी है। और हाँ, हम बता दें, आप एएलपी या टेक्नीशियन किसी भी सब्जेक्ट की साइंस अगर छोटा वीडियो थ्योरी की पढ़ना चाहते हैं, जो एस के झा सर हैं या रुक्मणी पब्लिकेशन जो बुक है उसका पूरा निचोड़ एक एक पॉइंट, और वो भी शॉर्ट में वीडियो आपको यहीं इसी यूट्यूब चैनल चैनल पे जाएंगे, प्लेलिस्ट में पड़ा है, आप छः से सात घंटे में पूरी थ्योरी पढ़ सकते हैं। और छः से सात घंटे पूरी थ्योरी पढ़ने के बाद, क्योंकि आपको केवल क्वेश्चन करना है, आपको ज्ञान नहीं लेना, आप हाई स्कूल नाइन्थ में पढ़ चुके हैं साइंस, आपको वो चीज़ें पढ़नी है जो चीज़ें मिस हो जा रही हैं, जो चीज़ें रिकवर करनी है, ठीक। तो जल्दी रिकवर करके आप क्वेश्चन करिए ना, आप थ्योरी में तीन चार महीने काहे लटके हैं, तो आप थ्योरी छः से सात घंटे में कंप्लीट कर लीजिए और आप फिर आगे अपना क्वेश्चन करिए। चलिए हम इधर वैकेंसी डिटेल पे आते हैं। चलो तो यहाँ देखो फिटर का ये है, फिटर आपकी रेलवे वैकेंसी पता ही है नौ हज़ार एक सौ चौवालीस आई, आई थी। और हम लोग किस जो आईटीआई का बच्चा है या ट्वेल्थ का बच्चा है वो ग्रेड थ्री मतलब ग्रेड वन और ग्रेड थ्री दो करके वैकेंसी आई थी। ग्रेड थ्री में केवल आठ हज़ार बावन पोस्ट है, ठीक, क्योंकि एक हज़ार लगभग पोस्ट उसमें ग्रेड वन में चली गई है। चलिए तो जो हमारा ट्रेड का है, ट्रेड का जो ट्रेड वाले हैं ग्रेड वन को छोड़ के जो हमारा ट्रेड का है, जो ग्रेड थ्री की वैकेंसी है वो ये है, ये टोटल, ठीक। देखो जैसे बिलासपुर में ये देखो, यहाँ हमने टोटल वैकेंसी ग्रेड थ्री में मतलब टेक्नीशियन वाले की टोटल वैकेंसी लिखी गई है। उसके बाद उसके मिक्स ट्रेड में कितनी वैकेंसी है, मतलब किस मिक्स ट्रेड का मतलब सब ट्रेड मिला के कितनी वैकेंसी और उसके ही ट्रेड में कितनी वैकेंसी है, मतलब ये फिटर ट्रेड में कितनी वैकेंसी है, ये हम बताएंगे। बाकी ये मिक्स मतलब ओवरऑल ट्रेड मिला के जिसमें फिटर भी डाल सकता है उसकी वैकेंसी बताएंगे आपको। ये कॉलम ज़्यादा देखना जरूरी है, इसके साथ साथ ये भी मैच करना, उसके बाद आप देख लेना कि हम कहाँ से सुटेबल हो रहे हैं। ठीक, चलिए हम दिखाते हैं और गिनते जाते हैं। चलिए देखिए, बिलासपुर से ग्रेड थ्री जो टेक्नीशियन ग्रेड थ्री की सात सौ छाछठ पोस्ट है, जिसमें से फिटर वालों को दो सौ इक्यावन सीटों पे सभी ट्रेड मिला के सीटें मिलेंगी। कहाँ से? बिलासपुर से। ठीक, ये बातें सब नहीं बता पाते। और दस दस ठो उसमें फिटर फिटर ट्रेड जो स्पेशल का है उसमें है सीटें। ठीक, और इधर एक सिकंदराबाद से छः सौ अड़सठ ओवरऑल सीट है, लेकिन दो सौ बयालीस सीट फिटर वालों को मिल रहे हैं, जिसमें फिटर केवल फिटर में पच्चीस सीटें हैं। ठीक, ऐसे आते हैं हम लोग, ये देखो पच्चीस सीटें हैं। ऐसे मुंबई में ग्यारह सौ बत्तीस पोस्ट है और उसके बाद किसकी टेक्नीशियन ग्रेड थर्ड की पोस्ट है, ये पूरी लिखी है। ठीक, उसमें जो फिटर वाले हैं चार सौ सड़सठ, सबसे अच्छा, सबसे सेफेस्ट, सबसे सुटेबल जोन यही हमको दिख रहा है, चार सौ सड़सठ और इधर अट्ठासी केवल फिटर वाले जिसमें एलिजिबल है। इसमें मिक्स वाले हैं, इसमें फिटर वाले हैं। तो ठीक, तो ये सबसे अच्छा जगह है, सबसे अच्छे मतलब चीज़ें निकल के आ रही हैं। देखिए कितनी अच्छी अच्छी चीज़ें निकल के आ रही हैं, प्लीज़ वीडियो बने रही। कोलकाता देखिए एक सौ इकतालीस सीट, ये चार सौ बत्तीस सीट ओवरऑल है, लेकिन एक सौ इकतालीस सीट केवल फिटर वाले, जिसमें सब ट्रेड है उसमें फिटर वाले भी एक सौ इकतालीस और केवल फिटर का बयालीस है। तो ये ये आप दोनों मिला के सीटें गिन लीजिए। इधर अजमेर से देखें तो चार सौ तिरपन, ये दो सौ पचपन, चार सौ तिरपन ओवरऑल सीट है टेक्नीशियन के लिए और दो सौ पचपन सीट केवल फिटर के लिए है। ये भी बहुत अच्छा दिख रहा है ना, ये भी अच्छा सेफेस्ट जोन दिख रहा है। और इधर छः सीट केवल फिटर वाले में है। तो हमको ये पूरा ओवरऑल देखना है ना, क्योंकि हमको फिटर में जिसमें जिसमें फाइट कर सकते हैं वो पूरी सीट हम गिनेंगे। ठीक, चलिए अहमदाबाद में देखें छः सौ सत्तासी पोस्ट एक सौ, ठीक, अहमदाबाद से एक सौ पचपन सीटें हैं, जो कि काफ़ी काफ़ी कंफ्यूजन वाला है कि दो सौ सोलह सोलह सीट केवल फिटर में आ गई है। दो सौ सोलह सीट केवल फिटर में है, ये तो बहुत अचंभी वाली बात है। ठीक, और ये यहाँ से सबसे सेफेस्ट जोन फिटर का बन रहा है, सबसे सबसे सेफेस्ट जोन बन रहा है ये वाला। ठीक, अब उसके बाद रांची में देखें, अहमदाबाद का देख लिए आप, वो सबसे सेफेस्ट जोन बन रहा है। रांची का तीन सौ इक्कीस में एक सौ उनचास सीट मिक्स वाले में और कोई सीट नहीं है फिटर के केवल ट्रेड में। ठीक, और यहाँ भोपाल में तीन सौ तिहत्तर सीट जो टेक्नीशियन की है उसमें एक सौ सत्रह सीट मिक्स वाले में, जिसमें फिटर भी डाल सकता है, और इकतालीस सीट केवल फिटर का जो ट्रेड है उसमें आई है। ठीक, तो ये दोनों सीटें आप जोड़ के देख लीजिएगा कितना। ऐसे चेन्नई में देखो सात सौ सात सौ पचासी पोस्ट है, लेकिन यहाँ मिक्स वाले में खूब सीटें हैं, भर भर के सीटें हैं। बड़ा कंफ्यूजिंग है कि यहाँ से डाले, यहाँ से डाले कि यहाँ डाले। भैया हम कहते हैं यहाँ से डालो, क्या यहाँ केवल फिटर वाले रहेंगे, यहाँ तो सब भरे रहेंगे, electrician, fitter, turner, welder, machinist, बहुत सारे ट्रेड इसमें एलिजिबल है। तो पाँच सौ आठ सीट बहुत है और अच्छा भी है, ऐसा नहीं कि आप कहीं से भी डाल सकते हैं, लेकिन ये भी अच्छी खासी पोस्ट है यहाँ।
मालदा से दो सौ अट्ठावन पे इक्यावन इक्यावन पोस्ट मिक्स वाले में है, इकतीस पोस्ट केवल फिटर वाले में। यहाँ भी फिटर का पोजीशन अच्छा है। देखो ये रेशियो मतलब परसेंटाइल देखा जाता है कि कितनी सीट में कितना फिटर को दे गया दिया गया है। ठीक, प्रयागराज में 260 सीट है, 113 मिक्स वाले में है और दो ठो केवल फिटर में है। ठीक, और इधर गुवाहाटी में देखें तो गुवाहाटी में एक सौ सत्रह सॉरी एक सौ सत्तर छः सौ आठ सीट ओवरऑल है टेक्नीशियन की, और एक सौ सत्तर एक सौ सत्तर सीट में आ, आपको मिक्स वाले में सीट मिल रही है और कोई सीट फिटर ट्रेड से नहीं आई है। और इधर देखते हैं तो हम भुवनेश्वर से एक सौ अड़तीस पोस्ट, एक सौ अड़तीस पोस्ट किसके लिए है? टेक्नीशियन के लिए, लेकिन बयालीस मिक्स में आप जिसमें सब रहेंगे आप फिटर वाले भी बयालीस सीट उसमें मिलेगी, और छः पोस्ट केवल फिटर का जो डालता है बच्चा, ये केवल फिटर डिपार्टमेंट का है। चंडीगढ़ में ग्यारह सीट मिक्स की है, बाकी किसी और में फिटर को नहीं मिल रही है। ठीक, इधर देखो बेंगलुरु में अट्ठानवे पोस्ट ओवरऑल है और सत्ताईस पोस्ट इसमें फिटर को मिल रही, बाकी अदर में मिक्स वाले में मिल रही, अदर में कोई सॉरी अदर में मतलब मिक्स वाले में आपको सत्ताईस सीट मिल रही है, आपके फिटर में केवल कोई पोस्ट नहीं आई है। इधर मुजफ्फरपुर देखें तो अड़तालीस सीट आई है और छः सीट केवल फिटर की, मतलब मिक्स वाले में अड़तालीस पोस्ट है और केवल फिटर में छः पोस्ट है। जम्मू श्रीनगर में 150 सीट ठीक ठाक सीटें आपको मिल रही फिटर में, बाकी केवल फिटर वाली जो ट्रेड है उसमें कोई पोस्ट नहीं है। त्रिवेंद्रम में बयासी फीट फिटर वालों को मिल रही है, बाकी केवल फिटर वालों को कोई पोस्ट मिल रही है। यहाँ देखो क्रॉस हमने यहाँ लगा दिया, सत्रह सीट, ये देखो त्रिवेंद्रम का बयासी हो गई। पटना का 220 सीट में 205 सीट सॉरी 215 सीट मिक्स वाले में आप जिसमें फिटर भी डाल सकता है और अदर भी, और जीरो जीरो मतलब कोई सीट केवल फिटर वालों वाले ट्रेड में नहीं है, मतलब फिटर वाला जिसमें केवल फिटर रहता है उसमें कोई पोस्ट नहीं है। मिक्स वाले में आप एलिजिबल हैं एक सौ पंद्रह दो सौ पंद्रह सीटों पर। ठीक, गोरखपुर में देखें एक सौ तीन सीट, एक सौ तीन सीट, एक सौ तीन सीट मिक्स वाले मिल रही है, सत्रह सीट फिटर वाले मिल रही है, ठीक ठाक है, यहाँ भी पोजीशन आप डाल सकते हैं। फिटर का पोजीशन अच्छा है, ऐसा नहीं है। सिलीगुड़ी में पैंसठ सीट है, पच्चीस मिक्स वाले मिल रही, बाकी और कहीं नहीं मिल रही फिटर के। अगर अगर ये बातें नहीं समझ में आ रही हैं आपको, बहुत लोग एकदम लुल्ल होते हैं, <laughs> सॉरी बोलने के लिए, लेकिन ऐसा मेरे पास फ़ोन आता है, कॉल होता है कि एक सुबह बच्चा आया पूछा सर कहाँ से फार्म डालें, हम जा रहे हैं कैफ़े वाले पूछ के डाल देंगे। अरे भैया कैफ़े वाला क्या बताएगा, उसको क्या पता है, वो आप फिटर बोलेंगे तो आप फिटर का डिपार्टमेंट और कैटेगरी देख के कहेगा इतनी पोस्ट है यहाँ से, आप भौचक्का आ जाएंगे। नहीं भैया, फिटर का डिपार्टमेंट कई जगह है, फिटर कई में फॉर्म फिल कर सकता है, ये फिटर फिल कर सकते हैं, वो ये यही केवल बताएगा केवल फिटर वाला, तो आप तो गए फिर काम से गए। इसीलिए आप होशियार होके ये बातें समझिए कि आपको फिटर ट्रेड मतलब डिपार्टमेंट कैटेगरी के अलावा अदर भी कैटेगरी डिपार्टमेंट जो यहाँ लिखी गई है, इसमें भी एलिजिबल हैं, तो आप फिटर के साथ साथ उनकी भी सीटें गिन सकते हैं। उनकी सीटें गिन के और अपनी फिटर की सीटें गिन के तब वो फॉर्म फिल करिए। वो बातें हमने यहाँ गिना दी है, आप देख लीजिए, ठीक। अगर नहीं देख रहे हैं तो आप बेवकूफ़ हैं, मैं कह रहा हूँ। अगर आप नहीं समझ पा रहे हैं तो फिर फॉर्म भरने का कोई मतलब नहीं है। और इसके साथ साथ मैं बता दूं कि बेसिक साइंस और इंजीनियरिंग का मतलब साइंस इंजीनियरिंग ड्राइंग वाला पोर्शन जो एएलपी में पूछा जाएगा उसकी मैंने क्लासें अच्छी खासी डाल दी है, दो दो तीन तीन चार चार घंटे का, जो पर चैप्टर जो आपके बड़े बड़े राइटर्स लिख रहे हैं, मार्केट के बुक, इंजीनियरिंग के बुक, सारी बुकों को मिला के मैंने अच्छे से कंप्लीट थ्योरी करवाया है। आप थ्योरी पढ़िए, क्वेश्चन करिए एकदम झकास। और उसके अलावा जनरल साइंस जो है एएलपी टेक्नीशियन के लिए है, एएलपी टेक्नीशियन की उसकी छः से सात घंटे में पूरा आपको वीडियो मिल जाएगा, दस दस पंद्रह पंद्रह मिनट की, वो भी एस के झा जो रुकमणी, ये सारे के कंटेंट जो कि पूरे मतलब इतने ढेर सारे उसमें लेक्चर में आपको थ्योरी पढ़नी पड़ती, आपको सत्रह मिनट अठारह मिनट दो कुल मिला के एक डेढ़ घंटे में जो आप दस घंटे में पढ़ते हैं, एक डेढ़ घंटे में आपको पूरा समझा दिया जाए, क्योंकि आपको नाइन्थ टेंथ में साइंस पढ़े हैं, आपको केवल रिकवरी की ज़रूरत है। आप रिकवरी करके सीधे क्वेश्चन करिए ना, आप काहे जो जान रहे हैं वही काहे पढ़ रहे हैं, जो नहीं जान रहे हैं वो जानिए ना। तो आओ आपको केवल रिवीजन करना है, आप रिवीजन करके निकलिए, आप क्वेश्चन करिए, आपको क्वेश्चन से सिलेक्शन होगा, आपको थ्योरी के ज्ञान से नहीं होगा। बार बार वही थ्योरी पढ़ रहे हैं, चूतिया बने हैं एकदम। चार महीने की क्लास ख़त्म है, अभी देख रहे हैं कोई बायोलॉजी बस ख़त्म किया, कोई केमिस्ट्री। अब बच्चा क्या करे, थ्योरी पढ़े तब क्वेश्चन कहेगा, सोचेगा करेगा नहीं। आप क्या करिए, थ्योरी जल्दी से ख़त्म करिए, कहीं से कहीं से अपने से पढ़ लीजिए, कहीं से एनसीईआरटी बुक पढ़ लीजिए, या हमारे यहाँ आके पढ़ सकते हैं, ठीक। और भी हमें कोशिश कर रहे हैं कि मैराथन डालेंगे और अच्छे से ख़त्म कराएंगे, ठीक। इसी के साथ मैं अपनी वीडियो ख़त्म करता हूँ। जय हिंद।